motorola आजकल काफी ज्यादा कॉम्पिटिटिव हो रहा है। आपने देखा यहाँ पे मोटो का जी फोर्टी, मो जी सिक्सटी अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ, कितना किलर प्राइसिंग में आया। उसी तरीके से एक ये motorola का नया phone Motorola Edge S five G phone जो कि स्नैपड्रैगन के 870 के साथ आता है, चाइना के अंदर सिर्फ बाईस हजार का लॉन्च हुआ है और ये काफी जल्दी इंडिया के अंदर भी लॉन्च हो सकता है। तो आज की वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे, Unboxing दिखाऊंगा, उसके बाद आपको कोई यूजेस का बताऊंगा कि किस तरीके का आपको ये फोन देखने के लिए मिलता है। दो तीन दिन से यार इसको मैं ऑलरेडी यूज कर रहा हूं, तो चलो बिना टाइम को वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन जरूर से दबा दीजिएगा। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो लाइक शेयर किए बिना यार बिल्कुल भी मत जाना। तो हमको इस तरीके के व्हाइट बॉक्स में देखने को मिलता है। ऊपर आपको यहाँ पे motorola के ब्रांडिंग, नीचे motorola Edge S छोटा सा और नीचे छोटा सा फाइव जी भी देखने को मिल जाएगा। वेरिएंट ये सिक्स और वन ट्वेंटी एट जीबी वाला आपको देखने के लिए मिलता है और इस तरीके से इधर लेनोवो लिखा हुआ है। बाकी ये मैंने यार चाइना से इंपोर्ट करा हुआ यूनिट है, तो नीचे आपको यहाँ पे चाइनीज में लिखा हुआ देखने को मिलेगा, क्वालकॉम मोटो वगैरह लिखा हुआ है। तो चलो जल्दी से इसको बाहर निकाल लेते हैं। यहाँ से बाहर निकालते ही हमको प्लास्टिक के अंदर फोन देखने को मिल जाता है। फोन को भी इस तरीके से निकाल लेते हैं और यस, तो इसके ऊपर कवर चढ़ा हुआ आपको देखने के लिए मिलेगा। तो इस तरीके का ट्रांसपेरेंट कवर आता है। इसको मैं बूटअप करके थोड़ा सा साइड में रखता हूं, उसके बाद आपको दिखाता हूं सबसे पहले कि अंदर आपको क्या देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको कुछ गाइड्स वगैरह देखने को मिल जाएंगी और ये चाइनीज में है क्योंकि जैसे कि मैंने बताया चाइना से इंपोर्ट करवाया है। बाकी उसी के अलावा आपको यहाँ पे यूएसबी टाइप सी भी देखने को मिल जाती है रखी हुई, एंड <laughs> 20 वॉट का आपको यहाँ पे चार्जर मिलता है, टर्बो चार्जर इसको बोलते हैं। 20 वॉट का आपको इसके अंदर देखने के लिए मिल जाएगा। सबसे पहले देखते हैं फोन को, तो बैक से पहले मैं निकाल देता हूं कवर। बात करें सबसे पहले कवर की, तो एक हल्का सा टीपीयू केस आपको इसके अंदर देखने को मिलता है। नथिंग मच, मतलब ठीक है यार, आपको इन द बॉक्स मिल जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी आ जाए फोन की तरफ, तो आपको इस तरीके का शाइनिंग कलर देखने को मिलता है। अब ये तीन डिफरेंट कलर का मिक्सचर है, आपको एक तरीके से एक तरफ से पर्पल देखने को मिलेगा, दूसरी तरफ से आपको ये ब्लू देखने को मिलेगा। तो काफी सारे कलर आपको देखने को मिल जाते हैं और काफी सही लगता है। बैक में आपको यहाँ पे ये देखो फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं है, लेकिन सिर्फ मोटो का लोगो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, काफी मस्त लगता है। ऊपर यहाँ पे ऐसे लग रहा है कैमरा मॉड्यूल देखे कि चार कैमरा है, जबकि इसके अंदर कैमरा तीन ही है। 64 मेगापिक्सल का ऑडियो जूम के साथ भी आता है और काफी सही है। बाकी उसी के अलावा हाथ में लेते एक चीज जरूर फील हो रही है कि हाँ यार थोड़ा सा हैवी फोन है, 5000 mAh battery है लेकिन हैवी भी लग रहा है। तो मतलब यहाँ पे इसमें ज्यादा आर एन डी नहीं करी है कि पतला बनाए, या आप देखोगे इसका वेट कम करें, देख पाओगे मोटा भी काफी यहाँ पे लगता है। सिमिलर पोको एक्स थ्री की वाइब यहाँ पे मुझे ये देता हुआ मिल रहा है। और एक चीज और भी मैंने यहाँ पे नोटिस करी है कि फोन है लंबा, चौड़ाई में कम है लेकिन लंबाई में ज्यादा यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा और लंबाई में भी है। उसी के अलावा आप देखोगे कि फिंगरप्रिंट सेंसर कितना ऊपर प्लेस किया है। मेरा हाथ तो आप देख ही सकते हो कितना बड़ा है। उसके अलावा भी यार यहाँ पे पहुंचने में ना थोड़ा सा आपको टाइम जरूर से जाएगा कि यहाँ पे आपको सेट होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। और उसके अलावा वॉल्यूम बटन तो और भी ज्यादा ऊपर कर दिया है, तो वो भी चीज़ है, लेकिन <laughs> बहुत ही ऊपर है, थोड़ा सा नीचे होता तो काफ़ी अच्छा रहता।
इन हैंड काफ़ी और जो फील है वो हो जाती बेटर। बाकी इस तरफ आपको यहाँ पे यार माइक्रो एसडी कार्ड का साथ ही साथ सिम का हाइब्रिड स्लॉट भी देखने को मिलता है। तो उसी के अलावा आपको एक ऊपर एक डेडिकेटेड बटन भी मिलेगा जिसको आप कॉन्फ़िगर कर सकते हो, या तो गूगल असिस्टेंट या कोई भी शॉर्टकट ओपन करने के लिए, तो वो भी एक काफ़ी बेटर चीज मुझे यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। ये चाइनीज यूनिट है तो इसके अंदर आपको कुछ चाइनीज एप्लीकेशन देखने को मिल जाएंगे और प्ले स्टोर यार मुझे अलग से इंस्टॉल करना पड़ा, ज्यादा दिक्कत तो नहीं आई, लेकिन यार अब जब ये इंडिया में लॉन्च होगा तो I am sure इसके अंदर आपको ये सब नहीं देखने को मिलेगा, पूरा टोटल Stock Android देखने को मिलेगा जैसे मोटो में हमने देखा है। बाकी एंड्रॉइड 11 इसमें आउट ऑफ द बॉक्स देखने को मिलता है। Stock Android एक काफी अच्छी चीज है यार, इसके अंदर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, काफी मजा आएगा। बात करें फ्रंट की तो आप यहाँ पे देख सकते हो आपको डुअल सेल्फी वाला यहाँ पे फ्रंट देखने को मिलता है। अब यहाँ पे यार ये POCO X2 में भी आपको देखने को मिला था, लेकिन उसमें ये जो पिल है दोनों को बीच से ज्वाइन कर दिया था, क्योंकि ये LCD 90 hertz display आपको देखने के लिए मिलती है, तो इसमें थोड़े थोड़े ब्लैक सर्किल आपको अगल बगल देखने के लिए मिल जाएंगे और स्पेस का कोई यूज नहीं है, तो वो पूरा पिल एक बना के देते ना तो काफी सही लगता। अभी इतना अच्छा नहीं लग रहा है, थोड़ा सा डिस्ट्रैक्टिंग मैं कहूंगा जरूर से देखने के लिए लग रहा है मुझे फिलहाल तो। बाकी अगर बात करूं डिस्प्ले की तो आपको यहाँ पे 90 हर्ट्ज की एलसीडी डिस्प्ले देखने के लिए मिलती है, आपको एमोलेड नहीं देखने को मिलेगी, लेकिन एलसीडी के हिसाब से भी डिस्प्ले काफी ब्राइट है और उसी के अलावा आप देख पाओगे अच्छे से आपको कलर्स कैलिब्रेशन इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। एचडीआर में आप यहाँ पे वीडियोस वगैरह प्ले कर सकते हो, चाहे यूट्यूब हो गया, चाहे प्राइम वीडियो हो गया, नेटफ्लिक्स हो गया, सभी के अंदर आपको ये देखने के लिए मिलेगा। और यहाँ पे देख पाओगे कि पिक्चर क्वालिटी काफी अच्छी आपको देखने को मिलती है विदाउट एनी डाउट। बस यार थोड़ा सा मुझे यहाँ पे यार सीन समझ में नहीं आया क्योंकि लंबाई बहुत ज्यादा कर दी है और अगर आप इसको फुल स्क्रीन में देखोगे तो ऊपर की जो चीजें हैं ऊपर नीचे वाले वो ज्यादा कट जाती हैं एज कंपेयर टू यार नॉर्मल जो वाइड स्क्रीन थोड़ी सी रहती है। तो इसमें ये चीज़ मुझे यार थोड़ी सी खटकी है कि यार इतना ज़्यादा लंबा करने की क्या ज़्यादा ज़रूरत थी, वो चीज़ समझ में नहीं आया। लेकिन हाँ यार आपको विजिबिलिटी काफ़ी अच्छी देखने के लिए मिलती है इसके अंदर। 90 हर्ट्ज सुपर डुपर स्मूथ इसके अंदर देखने को मिलता है 870 के साथ, Stock Android के साथ आपको कहीं भी ऐसा नहीं लगेगा कि ये लैग हो रहा है या शटर हो रहा है, जिटरीनेस मिल रही है, कहीं भी नहीं लगा यार, बहुत ही स्मूथ के साथ यहाँ पे आता है। लेकिन वहीं पे अगर मैं बात करूं इसके इन हैंड फील की तो वो इतनी ज्यादा अच्छी नहीं है क्योंकि काफी ज्यादा मोटा फोन देखने को मिलता है और 5000 mAh के बैटरी के हिसाब से बहुत ज्यादा मोटा है। हैवी भी आपको ये देखने को मिलेगा, करीबन 215 या 214 ग्राम का ये आपको देखने के लिए मिलता है। इतना ज्यादा वन हैंड यूजेस के लिए तो फोन नहीं है, मेरा हाथ देख सकते हो इतना बड़ा है, उसके अलावा भी यार ये फोन बहुत ही ज्यादा बड़ा लगता है। बाकी बात करें एंटुटू स्कोर की तो 7 लाख आपको एंटुटू स्कोर देखने को मिल जाता है। snapdragon 870 इसके अंदर आपको देखने के लिए मिलता है और परफॉर्मेंस बीस्ट है यहाँ पे यार। तो मैंने गेंशिन इंपैक्ट इसके अंदर हाई सेटिंग में खेला है और प्ले हो जाता है, ऐसा नहीं है कि प्ले बिल्कुल नहीं होगा, लेकिन हाँ आपको थोड़ा थोड़ा लैग उसके अंदर जरूर से देखने को मिलेगा, फ्रेम ड्रॉप थोड़े थोड़े देखने को मिलते हैं। मैंने 60 FPS में इसको सेट करके गेंशिन इंपैक्ट खेला है। सीओडी वगैरह तो आप सोच ही सकते हो, फुल हाई सेटिंग में आप जा सकते हो, लेकिन पबजी में 90 FPS अनलॉक नहीं है, लेकिन अल्ट्रा एचडी एक्सट्रीम तक पूरा अनलॉक है, तो 60 FPS आप उसमें भी प्ले कर पाओगे। लेकिन गेंशिन इंपैक्ट यार इसके अंदर क्या मस्त लगता है, देखने में जब हाई क्वालिटी में आप इसमें खेलो ना, और सिर्फ बाईस हज़ार के फ़ोन में जब वो चीज़ आप कर पाओ तो मज़ा आ जाता है। कंपैरिजन के लिए यार बहुत ही बहुत ही अच्छा देखने के लिए मिलता है। अगर आप 870 को देखो तो उस प्राइस रेंज में आपको और भी कोई यहाँ पे इतना परफॉर्मेंस जो है ना वो इतना नहीं दे पाता है, काफी अच्छे से प्ले हो जाता है। हाँ, हालांकि अगर आप एक घंटा भी गेंशिन इंपैक्ट हाई सेटिंग में खेलोगे तो इसका टेम्परेचर 45 से पार निकल जाता है, तो ये भी चीज़ एक मैंने देखी है। लेकिन यार motorola यहाँ पे इसके साथ आता है Stock Android के ऊपर, और भाई साहब क्या तेजी से इसके अंदर एप्लीकेशन खुलते हैं। एक क्लिक करा सारे एप्लीकेशन एक क्लिक में इतने सेकंड्स में खुल जाते हैं कि इतना मजा आ जाता है। और ये Stock Android का मजा है, साथ ही साथ 870 इसके अंदर देखने को मिलता है, तो सुपर डुपर फास्ट आपको देखने के लिए मिलेगा। UFS 3.1 LPDDR5 यहाँ पे स्टोरेज देखने के लिए मिलती है, तो इसमें आपको काफी स्मूथ परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी और रीड राइट स्पीड आप देख सकते हो बहुत ही सुपर डुपर फास्ट आपको देखने को मिलती है। ओवरऑल यार ये फोन को इतना स्मूथ बनाती है ना कि मैं नहीं कह सकता कि बीस हज़ार के अंदर पच्चीस हज़ार में भी आपको इतना स्मूथ कोई फ़ोन और देखने को मिलेगा। बहुत ही ज़्यादा स्मूथ एक्सपीरियंस यहाँ पे देता है। रियलिटी में Stock Android इसके अंदर जो है ना बहुत ही मज़ेदार देखने को मिलता है। इवन इसका मेमोरी मैनेजमेंट भी मैंने देखा है बहुत ही अच्छा है। सीओडी मैंने बैकग्राउंड में ओपन किया है, उसके अलावा पाँच छह एप्लीकेशन और बैकग्राउंड में है, एकदम आराम से ऐसे ऐसे स्विच होते हैं ना कि अब कुछ कहने का नहीं। ओवरऑल यार ये जो 870 है प्राइस में बहुत ही दमदार देखने को मिलता है। बाकी बात रही वीडियो रिकॉर्डिंग की, तो 6K में आपको 30 FPS में वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। 4K 30 FPS, 60 FPS with stabilization का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। फुल HD भी आप 30 और 60 FPS में फ्रंट कैमरा से इजीली कर पाओगे। फ्रंट कैमरा की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो फ्रंट कैमरा में आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है कि इसमें कोई भी सेटिंग शो नहीं करता है कि कितने में हो रही है। मोस्ट प्रोबेबली आपको टेन एट्टी पी थर्टी या सिक्सटी एफ पी एस में देखने के लिए मिलती है, उससे ऊपर आपको फ्रंट में तो नहीं देखने के लिए मिलेगी। बाकी काफ़ी सारे इसमें अलग अलग मोड आपको देखने को मिलते हैं कैमरा से रिलेटेड, पोर्ट्रेट मोड, cut out, spot colour, night mode, cinematography, panorama, group selfie, ultra resolution pro. उसी के अलावा वीडियो में आप पोर्ट्रेट वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो, slow motion, time lapse, A R sticker, spot colour और डुअल कैप्चर का भी ऑप्शन देखने के लिए इसके अंदर मिलता है। स्लो मोशन में यहाँ पे यार एक चीज मुझे सरप्राइजिंग लगी कि आपको यहाँ पे यार 960 FPS का ऑप्शन इसके अंदर नहीं दिया गया है। ओनली आप देख पाओगे कि 240p तक का ऑप्शन, 240 FPS तक का ही ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। उसी के अलावा आगे बढ़ते हुए बात करें कैमरास की, तो 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिलता है। उसी के अलावा 13 मेगापिक्सल का आपको अल्ट्रा वाइड कैमरा मिलेगा, 5 मेगापिक्सल का आपको डेप्थ कैमरा यहाँ पे मिलता है। लेकिन यार इसके अंदर आपका जो टेलीफोटो कैमरा है वो एज अ मैक्रो कैमरा भी यूज हो जाता है, तो वो भी एक काफी अच्छी चीज है। सबसे पहले बात करूं 64 मेगापिक्सल के कैमरा की, तो आप देखोगे फोटोज वगैरह आउटडोर लाइटिंग में काफी अच्छी आ जाती है, इवन इंडोर लाइटिंग में भी अच्छा परफॉर्म कर लेता है। लेकिन मुझे लगता है यार सॉफ्टवेयर साइड से थोड़ी सी इसमें प्रॉब्लम है, कभी-कभी इंडोर लाइटिंग के अंदर फोटोज को काफी ज्यादा वॉश आउट कर देता है और काफी ज्यादा ब्लिमिश टाइप की यहाँ पे फोटोज आ जाती हैं।
आउटडोर में तो काफी मस्त फोटो आती है, लेकिन इंडोर में पता नहीं क्या हो जाता है, जैसे ये आता है थोड़ी सी दिक्कत यहाँ पे मुझे लगी है। डायनेमिक रेंज अच्छा है, कलर्स वगैरह काफी अच्छे लगते हैं, तो वो भी एक मुझे बहुत ही अच्छी चीज लगी है। डिटेल्स इतनी ज्यादा बेटर नहीं मिलेगी अगर आप 64 मेगापिक्सल से खींचोगे और जूम इन करोगे तो इतनी ज्यादा आपको नहीं देखने के लिए मिलती है। कौन सा सेंसर है इसके बारे में मुझे जानकारी नहीं है, लेकिन फोटोज वगैरह डिसेंट सी आ जाती है, मैं नहीं कहूंगा कि बहुत ही अच्छी है। बाकी इसके अंदर 16 मेगापिक्सल का जो अल्ट्रा वाइड है वो भी काफी अच्छी फोटोज निकाल लेता है, उसके भी डिसेंट कलर्स वगैरह आपको आ जाएंगे, डिटेल्स वगैरह भी काफी अच्छी मिलती है। एक चीज मैंने काफी अच्छी नोटिस करी है कि आप मेन कैमरा से अल्ट्रा वाइड में स्विच करते हो तो ज्यादा आपको कलर्स डिफरेंस नहीं मिलेगा, तो वो भी एक अच्छी चीज है। अल्ट्रा वाइड के अंदर आपको यहाँ पे फोकस का ऑप्शन देखने को मिलता है, जिससे आप यहाँ पे इसको एज अ मैक्रो कैमरा भी यूज कर सकते हो, तो डिटेल्स वगैरह मैक्रो में भी काफी अच्छी आपको देखने के लिए मिल जाएगी। ओवरऑल अगर मैं कैमरा सेटअप की बात करूं तो डिसेंट टाइप का आपको कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है, जो कि आपने 10 से पंद्रह हजार रुपए के बीच में देखा होगा, तो उसी टाइप का आपको कैमरा सेटअप मिलता है। कोई ऐसा नहीं है कि बहुत ही over the top camera setup हो। Note 10, Note 10 Pro इससे ज्यादा बेटर इमेजेस क्लिक कर लेते हैं, ये मैं कहूंगा, उनकी मैं डिटेल Note 10 Pro में काफी बेटर आती है। बाकी उसी के अलावा फ्रंट में आपको दो कैमरा इसमें मिलते हैं, 16 मेगापिक्सल का मेन कैमरा एंड 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा। अब आउटडोर लाइटिंग में यार बहुत ही अच्छी यहाँ पे डिटेल्स आती हैं दोनों में ही, चाहे मेन हो या अल्ट्रा वाइड कैमरा हो। लेकिन पता नहीं क्या हो जाता है, जैसे कि मैंने मेन कैमरा में बताया, इंडोर लाइटिंग में आते बाद मैं फेस की अपनी फोटो लेता हूं तो यार वो अजीब सा अलग सा पता नहीं क्या ब्लिमिश वगैरह उसको कर देता है, अजीब सा यहाँ पे ब्यूटीफाई कुछ लगा देता है, जबकि मैंने सभी ब्यूटीफाई मोड, एआई मोड वगैरह को ऑफ करके रखा हुआ है। उसके बाद भी इंडोर लाइटिंग के अंदर कुछ घटिया सी इमेजेस आती हैं। बस हालांकि यहाँ पे आप इसको जरा सी कम लाइटिंग दे दो, बहुत ही ज्यादा बेकार इमेजेस हो जाती हैं। अगर मैं यहाँ पे यार जो ये लाइटिंग है इसको मैंने ऑन करके फोटो खींची तब काफी अच्छी फोटो आई, इसको बंद कर दिया, एक सिंगल लाइट में खींची तो पता नहीं क्या अजीब सा यहाँ पे फेस के ऊपर मेरे लगा देता है, बहुत ही ज्यादा बुरा हो जाता है। ये चीज अल्ट्रा वाइड कैमरे के साथ नहीं है, सिर्फ ये जो नॉर्मल मेन कैमरा 16 मेगापिक्सल का मिलता है उसके साथ होती है, तो थोड़ी सी दिक्कत यहाँ पे सॉफ्टवेयर साइड में भी आपको देखने के लिए मिलेगी। इंडोर में यार मैं कहूंगा पुअरली परफॉर्म करता है, आउटडोर में काफी अच्छा यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। ओवरऑल जैसे कि मैंने कहा एवरेज सा कैमरा सेटअप आपको देखने के लिए मिलता है। बाकी इसके अंदर आपको 5000 mAh की बैटरी है एंड 20 वॉट की चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। 20 वॉट की चार्जिंग में मैं कहूंगा ठीक है यार, आपको 2 से 2.5 घंटे में फुल चार्ज हो जाता है। लेकिन यहां पे बात करूं बैटरी की, 5000 mAh की बैटरी है, मैंने बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं करा था, क्योंकि यार यहां पे मुझे 9 से 10 घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम 90 हर्ट्ज के ऊपर इसमें देखने को मिल रहा है, जिसमें मैंने गेमिंग भी करी है, वीडियोस वगैरह भी देखी है। तो मैं कह सकता हूं यार इसका बैटरी बैकअप आपको काफी अच्छा देखने को मिलेगा। यहीं पे फायदा होता है ना जो कि Stock Android आपको इसके अंदर देखने के लिए मिलता है। ओवरऑल यार बैटरी के मामले में काफी अच्छा फोन यहाँ पे मुझे देखने के लिए मिला है। लेकिन अगर समअप करने के लिए बात करूं यार, तो अगर आप देखो चाइना में 22,000 का लॉन्च हुआ है, मान के चलते हैं इंडिया में अगर 25,000 का भी ये ले आते हैं या 22,000 का ही ले आते हैं, तो क्या आप सिंपल 870 5G के लिए, snapdragon 870 5G के लिए आप इस फोन को बाई करोगे? या एक अच्छी चॉइस है कि पोको X3 वाला जो कि 865 जिसमें 5G नहीं आता है लेकिन सिमिलर परफॉर्मेंस इसकी जैसी देता है, आप उसको बाई करोगे। मैं चाह सोचता हूं कि यार उसमें थोड़ा सा बेटर आपको कैमरा देखने को मिलेगा, पोको की MIUI उसमें थोड़ी सी बगी मिलती है, इसमें Stock Android थोड़ी सी बेटर मिलती है, लेकिन उसमें 120 ट्वेंटी की डिस्प्ले आपको देखने को मिलती है। मुझे लगता है वो थोड़ी सी ज़्यादा आपको बेटर मिलेगी। ओवरऑल अगर आप देखोगे तो कैमरा भी उसमें यार फंक्शन के साथ काफ़ी अच्छा आता है, जो कि मैंने इसके साथ काफ़ी पुअर लगा है मुझे, और वेट या थिकनेस कहूँ तो दोनों की बराबर ही आती है। तो करीबन करीबन आप फर्क मान के चलो तो पंद्रह हज़ार सात हज़ार का होगा। तो क्या आप सिर्फ फाइव जी के लिए इतना पे करना चाहोगे? कमेंट में आप मुझे बताना। फिलहाल के लिए तो यार डिसेंट सा फोन लगा है। ओनली अगर आप कहो कि Stock Android और जो 870 की पावर है वही मुझे इतनी अच्छी लगी है। बाकी कैमरा वगैरह तो इतना एवरेज सा जैसे कि मैंने बताया लगा है। डिस्प्ले भी ठीक ही ठाक है यार, आपको आउटडोर में Note 10 Pro की ज़्यादा ब्राइट मिलती है इसके मुकाबले, बस यही चीज़ यहाँ पे मिलती है। बाकी हैवी थिक बहुत ज़्यादा है तो मैं पॉकेट फ्रेंडली तो बिल्कुल नहीं कहूँगा या वन हैंड फ्रेंडली। तो म्यूज़िक बज गई है, मैं चलता हूँ, अब नई वीडियो में मिलता हूँ। Bye bye, take care.